तो भाई Sara Ali Khan को तो आप बहुत अच्छे से जानते होंगे, नहीं जानते तो मैं एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूं। सैफ अली खान की डॉटर है, बेटी है, एक्टिंग आती नहीं है। जी हाँ, अगर आप सोच रहे हो कि इनको एक्टिंग आती होगी तो वो नहीं आती, क्योंकि ये नेपोटिज्म की पैदाइश है। मेरे को कोई इनके नेपोटिज्म होने से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इन रियलिटी इन्हें एक्टिंग नहीं आती है। चलो भाई, लेकिन तब भी सैफ अली खान की डॉटर होने के कारण इन्हें पिक्चर में काम मिल जाता है, प्रशंसा मिल जाती है, आए दिन पिक्चरें मिल जाती है। और असल में इतना पैसा जो कमा रही है, क्योंकि टैलेंट है नहीं, एक्टिंग आती नहीं है, लेकिन तब भी पिक्चरें मिल रही है, वो पैसा कहाँ जा रहा है? नशा करने में। तो इनका एक वीडियो रिलीज हुआ अभी कुछ दिन पहले, तो विदेश में थी, अभी जब भारत आई तो अपने मित्र के साथ निकल पड़ी और नशे में चूर, मतलब पेपराजी इनको पूरा का पूरा ऐसे गिद्धों की तरह इनके पीछे पड़ जाता है। मेरे को तो आज तक नहीं समझ में आया कि इनको इतनी तूल क्यों दी जाती है। खैर, ये हैं पेपराजी, इस वजह से हमें ये असलियत पता लगती है कि कितने नशे में चूर रहते हैं। तो क्या होता है कि ये पूरा लड़खड़ाती, गिरती पड़ती चलती हुई आ रही हैं। आप वीडियो में क्लियरली देख रहे होंगे कि किस तरीके से गिरती पड़ती चल रही है, संभल नहीं सकती जो वो युवाओं को बताएगी, पिक्चरों में इन्फ्लुएंसर बन के आएगी और इनको लोग फॉलो करेंगे, इनके फैंस बनेंगे। अब ये ऐसे गिरती पड़ती आती है, लेकिन भाई एक सीन है, ये मूवी की शूटिंग नहीं है, अगर किसी को लग रहा हो किसी मूवी की शूटिंग चल रही है, सॉरी, ये रियल लाइफ में नशेड़ी चलती हुई जाती है और एक ऐसी जगह पे नजर पड़ती है जहां पे ये सिक्योरिटी गार्ड के भाई थोड़ा सा जेब के साइड में छूती हुई निकल जाती है। आप देख सकते हो clearly Sara Ali Khan daughter of Saif Ali Khan क्या करती नजर आ रही है, कैसे नशे में चूर इनका चरित्र है, कैसे नशे में चूर कैसी कैसी हरकतें करते हैं कि भाई ये हैं, राइट। और उसके बाद आप कहोगे मतलब कोई भरोसा नहीं है, ये बेचारा सिक्योरिटी गार्ड तो अपनी ड्यूटी कर रहा है, कुछ समय बाद Twitter पे Instagram पे पोस्ट हो जाए with hashtag me too, right. तो यही है रियलिटी इस बॉलीवुड की गंदगी की, राइट। नशे में चूर, ड्रग्स माल सब फूकना है ना, अपने बच्चों को पूरे बचपन से ही आजादी देते हैं। शाहरुख खान तो कह ही रहा है एक इंटरव्यू में कि मेरा बेटा सारे काम करे, वुमेनाइजर बने, सब गलत काम करे, ड्रग्स गांजा माल सब फूके, फूक ही रहा है ना। तो बाप को शर्म नहीं है, जो बाप ये कह सकता है जब उसका बच्चा छोटा था कि मेरा बेटा सारा गलत काम करे तो बेटा क्या करेगा, घर में माल फूके जाते हैं, पार्टियां हो रही है, तो यही सब तो होगा, तो कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है कि बाप इतना पैसा खर्च करके अपने बच्चे को बचा ले और उसके बाद ये मीडिया पूरा व्हाइट वॉश कर दे। तो मीडिया का तो काम ही यही है। शाहरुख खान को आपने क्या समझा है, जिसके तार कहां कहां तक जुड़े हैं, तो आप ये सोचते हो कि वो हमारी मीडिया को नहीं चला सकता, हमारे बिजनेसमैन को नहीं चला सकता, हमारे देश के नेताओं को नहीं चला सकता, तो सॉरी आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो।
ठीक है, यह है रियलिटी कि किस तरीके से आज उनका बेटा घूम रहा है, मजे मार रहा है और इस तरह से दिखा रहा है कि कुछ हुआ ही नहीं, मैं तो कुछ गलत करता नहीं हूं, और कैसे Sara Ali Khan गिरती पड़ती जा रही है नशे में चूर। यह है रियलिटी। अगर आप ऐसे बॉलीवुड को बॉयकॉट नहीं करोगे तो आप अपने बच्चों को, अपनी आने वाली पीढ़ी को यही शिक्षा दे रहे हो कि यही है जो नॉर्मल है, और इसको अगर आप नॉर्मल कहोगे तो वो तो आपको कभी इज्जत देंगे ही नहीं। मतलब देख रहे हो ना, धीरे धीरे जैसे जैसे समय बढ़ रहा है, आज बच्चे अपने माता पिताओं को नहीं कुछ तवज्जो देते, उनको निकाल देते हैं घर से, और आने वाले समय में तो बहुत कॉमन हो जाएगा जब ऐसे नशे में चूर पड़े रहेंगे, और अगर माता पिता ने उन्हें रोक दिया तो उनको घर से निकाल फेंकेंगे। तो ऐसे बॉलीवुड को दूर करो, ऐसे बॉलीवुड को बॉयकॉट करो। आज की वीडियो में इतना ही है। जय हिंद।